नमस्कार दोस्तों, हम लोगों ने पीछे लेक्चर में पूरा इकोनॉमिक्स को कंप्लीट कर दिए थे, पॉवर्टी वगैरह, अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह देख लिए थे, है ना। तो यानी इकोनॉमिक्स कंप्लीट हो गया, तो मेरे पास ऑप्शन था या फिर हिस्ट्री शुरू करें या फिर जियोग्राफी। तो सोचें चलो Geography ही शुरू करते हैं, हिस्ट्री को लास्ट में देखेंगे क्योंकि वो बड़ा पार्ट है, उसमें बिहार से भी रिलेट करना होगा और, और पूरा इंडियन हिस्ट्री भी देखना होगा, है ना, तो वो बड़ा हो जाएगा। तो यहाँ हम लोग Geography से शुरू करते हैं और Geography में फर्स्ट सेक्शन हम लोग लेंगे world Geography से शुरू करते हैं। World Geography से जिससे क्या होगा कि वर्ल्ड लेवल पे क्या चीज़ें चल रही है वो पता चल जाएगा, उससे हम लोग इंडिया लेवल पे उससे कोरिलेट करके पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं भूगोल, विश्व का भूगोल। ठीक है, तो कुछ बैकग्राउंड देखते हैं, उसके बाद आगे देख, उसके बाद ये सब चीज़ें वैसे ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और चलिए शॉर्टकट में ही, जैसे ये हो गया आपका पृथ्वी, ठीक है, ये दो भाग में बटा है। ठीक है, ये जो हुआ वो हुआ सॉरी, दो भाग में दो प्लेट है, है ना, दो प्लेट। तो एक हुआ लॉरेशिया प्लेट, लॉरेशिया प्लेट, और यही हुआ गोंडवाना लैंड। नाम सुने हुआ गोंडवाना लैंड वगैरह, लॉरेशिया प्लेट, नाम से याद रखिएगा, लॉरेशिया, लॉरेशिया यूरेशिया, है ना, यानी कुछ पार्ट एशिया का, ठीक है, और कुछ पार्ट यूरोप का, ठीक है। तो ये हो गया लॉरेशिया। इधर ही तो यूरोप वगैरह है, इस एरिया में यहाँ पे यूरोप वगैरह है, ठीक है, भारत यहाँ पे है, ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। और ये गोंडवाना लैंड तो दो भाग में बटा है। तो लॉरेशिया प्लेट में कौन आता है, लॉरेशिया प्लेट एलपी लिखते हैं, ठीक है, इसमें कौन आएगा, पूरा यूरोप आएगा, ठीक है, एशिया आएगा, एशिया आएगा लेकिन भारत नहीं आएगा, भारत आएगा गोंडवाना लैंड में, एशिया आएगा लेकिन मतलब भारत नहीं आएगा, यानी जो इंडियन प्लेटू है ना, यानी जो इंडियन पेनिनसुला है वो नहीं आएगा, ठीक है। ये और ये कौन आएगा, और इधर कौन है, और नॉर्थ अमेरिका है, तो नॉर्थ अमेरिका आएगा, ठीक है। और दूसरा ये गोंडवाना लैंड, यानी गोंडवाना लैंड जी एल, ठीक है, इसमें कौन आएगा, तो इसमें तो भारत आएगा, ठीक है। यहाँ कौन है, ऑस्ट्रेलिया आएगा, ऑस्ट्रेलिया। और कौन आएगा, ये अंटार्कटिका, अंटार्कटिका। और है, और कौन आएगा, ये इंडिया यहाँ पे है, तो जानते हैं ना कि अरब कहाँ पे है, अरब मीन्स क्या है, ये सऊदी वगैरह, जस्ट इसके सामने आपको दिखता है, तो ये अरब पेनिनसुला आएगा, तो क्या आएगा, अरब पेनिनसुला। और कौन आएगा नीचे यहाँ पे, अफ्रीका, यानी इतना आएगा, याद करने की जरूरत नहीं, आप समझ लीजिए ऊपर वाला लॉरेशिया, नीचे है गोंडवाना, गोंडवाना में भारत आता है, ठीक है। और आपको पता है कि जब भी देखें, और भारत को ही यानी इंडियन जो प्लेटू है, इंडियन पेनिनसुला जो है, इंडियन पेनिनसुला को ही बोला जाता था जम्मू द्वीप, जम्मू द्वीप। जब म-, पंडित जी मंत्र पढ़ते हैं तो उसमें बोलते हैं भारत खंडे, जम्मू, जम्मू द्वीप है, भारत खंडे, है ना। तो ये जम्मू द्वीप, उसी जम्मू द्वीप का जिक्र है, ठीक है। एक अभी न्यूज़ में एक नया सा, नया, अ, कॉन्टिनेंट मिला है जिसको जो न्यूजीलैंड के पास में, तो न्यूजीलैंड कहाँ, यहाँ ऑस्ट्रेलिया, तो यहाँ पे न्यूजीलैंड है, ठीक है। तो ये न्यूजीलैंड के पास में मिला जिसको नाम दिया गया जियोलैंडिया, जियोलैंडिया नाम से ही लग रहा है ये न्यूजीलैंड जैसा नाम, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, कहीं पूछा जाए कोई क्वेश्चन में आपको तो इस, इस, इससे ज़्यादा इसमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कुछ कुछ मुख्य बिंदु देखते हैं, मुख्य बिंदु जो याद करने योग्य हो, स्मरण योग्य हो, है ना। तो क्षेत्र यानी एरिया एंड जनसंख्या, क्षेत्रफल और जनसंख्या में सबसे बड़ा कौन है? क्षेत्रफल में भी सबसे बड़ा एशिया और जनसंख्या में भी सबसे बड़ा एशिया, दोनों में से पूछे तो एशिया, क्योंकि एशिया में ही तो चीन है और भारत है। तो देखिए दोनों को मिला दीजिए तो ऐसे ही 3 बिलियन, अ, जनसंख्या तो सिर्फ ए, अ, चाइना और इंडिया का हो जाता है। और टोटल कितना है पूरे, पूरे दुनिया में कितना है? 8 बिलियन, 8 बिलियन लोग पूरे दे-, दुनिया में हैं, रहते हैं, जिसमें 3 बिलियन तो लगभग मान लीजिए आप भारत और चीन में हो गए, ठीक है, बाकी सब 5 बिलियन में अपने लोग बट गए। तो ये चीज़ें हैं। तो एशिया सबसे बड़ा, उसके बाद कौन आएगा? अफ्रीका, उसके बाद नॉर्थ अमेरिका, और फिर यहाँ पे दो बार नॉर्थ अमेरिका लिखे। देखिए अगर वो आपसे पूछे कि क्षेत्रफल में सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन सा है, एशिया। जनसंख्या में सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है एशिया। क्षेत्रफल और जनसंख्या दोनों में सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन है, तो एशिया, ठीक है। और सेकंड कौन है, तो अफ्रीका, क्षेत्रफल में भी और जनसंख्या में भी अफ्रीका, यानी ये फर्स्ट नंबर पे है, ये सेकंड नंबर पे है और ये थर्ड नंबर पे है। ये नॉर्थ अमेरिका थर्ड नंबर पे है, लेकिन किसमें, एरिया में, यानी ये क्षेत्रफल में थर्ड नंबर पे है, लेकिन जनसंख्या में पूछे नॉर्थ अमेरिका तो ये चौथे नंबर पे है, फोर्थ नंबर पे है जनसंख्या में। तो, तो जब ये जनसंख्या में, सॉरी, हाँ, जनसंख्या में अगर चौथे नंबर पे है तो जनसंख्या में तीसरे नंबर पे कौन होगा, तो जनसंख्या, चूंकि फर्स्ट और सेकंड तो ये दोनों कब्जाए हुए हैं, पहला दूसरा तो जनसंख्या में कहिए चाहे क्षेत्रफल में कहिए, दोनों में एशिया अफ्रीका कब्जाए हुए हैं। तो तीसरा कौन है बीचवा में, जनसंख्या के आधार पे तो यूरोप होगा जनसंख्या के आधार पे, ठीक है। और अगर कहे क्षेत्रफल के हिसाब से तीसरा कौन है तो नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, ये चीज़ें हैं, याद करने की जरूरत नहीं, आप ही समझ लीजिएगा कि एशिया, एशिया के बाद सबसे बड़ा कौन, अफ्रीका, अफ्रीका के बाद सबसे बड़ा कौन, ए-, एरिया में देखा जाए तो नॉर्थ अमेरिका, और क्षेत्रफल में देखा जाए, सॉरी क्षेत्रफल में देखा जाए तो नॉर्थ अमेरिका, जनसंख्या में देखा जाए तो यूरोप, और आपको, अ, चौथा नंबर पे ये जनसंख्या में, जनसंख्या में नॉर्थ अमेरिका। मुझे लग रहा है कि ऐसे लिख कर हम आपको कंफ्यूज कर दिए हैं, तो इसको एक, एक बार ना कंपाइल कर लेते हैं अच्छे से। ठीक है, ये सही टेबल है। आपको जनसंख्या में पूछा सबसे बड़ा कौन, तो एशिया, दूसरा में कौन, अफ्रीका, तीसरा में यूरोप, चौथा में नॉर्थ अमेरिका। क्षेत्रफल के हिसाब से कौन बड़ा कॉन्टिनेंट, तो एशिया, और क्षेत्रफल में दूसरा अफ्रीका, तीसरा नॉर्थ अमेरिका। ठीक है, क्षेत्रफल में अब देख लिए, यही इसलिए और ऐसा बता दे तो कंफ्यूज हो जाते हैं आप। और क्या इसमें याद कर सकते हैं, देखिए यूरोप एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ सबसे ज़्यादा परसेंटेज में मैदानी क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र है। कहने का मतलब समझे कि मतलब जितना मान लिया इतना में यूरोप है तो इतना में सबसे ज़्यादा मैदानी क्षेत्र है, मतलब कृषि करने योग्य भूमि, समझ रहे हैं? यानी जो ऐसे मैदानी क्षेत्र नहीं किसको, जैसे यहाँ पे पहाड़ हो गया, यहाँ पे पठार होगा, यहाँ पे कुछ और हो गया, तो ये छेके देखिए इत-, इतना तो घिर घिर गया ये सब चीज़ों से, है ना, तो परसेंटेज कमता जाएगा ना। अब भारत में ही देखे तो ऊपर में जो है कश्मीर एरिया में जो है ये कितना पहाड़ है, यह कृषि क्षेत्र योग्य भूमि नहीं होगा, ना के बराबर होगा। तो कहा जाए जम्मू कश्मीर में सबसे कम परसेंटेज ऑफ, अ, मैदानी क्षेत्र है, कहा जाएगा ना। तो उसी हिसाब से यूरोप एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पे परसेंटेज के हिसाब से सबसे ज़्यादा मैदानी क्षेत्र है। वैसे परसेंटेज के हिसाब से, समझ रहे हैं, अगर आपको एरिया के हिसाब से बोलेगा तो ये होगा नहीं होगा ना, क्योंकि एरिया तो यूरोप एरिया वाइज देखे तो एरिया वाइज तो ये लोग आ रहा है, है ना, तो ये छोटे हैं लेकिन उसमें कम परसेंटेज में ये सब पहाड़ आ रहे हैं, है ना, ज़्यादा मैदानी क्षेत्र है, ठीक है, प्लेन एरिया है जो कृषि करने योग्य भूमि है, ठीक है। और क्या इसमें बन सकता है कि बताइए सबसे कौन से कॉन्टिनेंट में सबसे ज़्यादा देश है, सबसे ज़्यादा देश मतलब किस, किस कॉन्टिनेंट में सबसे ज़्यादा देश है, तो सबसे ज़्यादा देश है अफ्रीका में। अफ्रीका में कितना देश है, चौवन देश है। याद नहीं रखिएगा, समझ लीजिए बस, हाँ अफ्रीका में सबसे ज़्यादा, क्योंकि अफ्रीका में देखते हैं कितना घिरा घिरा सा देश है, एकदम छोटा छोटा सा। फिर यूरोप में है, यूरोप में भी एकदम छोटा छोटा देश है, तो वहाँ इक्यावन है, थोड़े सा अंतर आ गया। और तीसरा पे आता है एशिया, है एशिया सबसे बड़ा, लेकिन यहाँ बड़ा बड़ा देश है सब, है ना, यह इसमें पचास है, एक का ही अंतर आ रहा है, अफ्रीका, यूरोप और एशिया, ठीक है। अब देखिए सबसे ज़्यादा आइलैंड किसके पास है, सबसे ज़्यादा द्वीप जो छोटा, जैसे अपना क्या है अंडमान निकोबार द्वीप हुआ ना, छोटा मोटा द्वीप है ना, तो उसी तरह से सबसे ज़्यादा द्वीप किसके पास है, तो सबसे ज़्यादा द्वीप, द्वीप है ग्रीनलैंड के पास, ठीक है। उसके बाद New Guinea, Papua New Guinea Australia के ऊपर, वो न्यू गिनिया के पास, ठीक है। तीसरा है बोर्नियो, बोर्नियो। और बोर्नियो द्वीप है ना, ये सबसे बड़ा द्वीप की बात किया जा रहा है। या सबसे बड़ा द्वीप कौन है? तो द्वीप मतलब जो अकेला नहीं रहता है, टापू जैसा, है ना, तो कौन है? तो ग्रीनलैंड। दूसरा में न्यू गिनिया, तीसरा में बोर्नियो, बोर्नियो एशिया जैसे इंडोनेशिया के पास बोर्नियो, और चौथा में है मेडागास्कर, मेडागास्कर ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट के पास में है ना सटा हुआ वो, ठीक है। इसको आप बोल सकते हैं कि अगर आपसे पूछे एशिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन है, तो भैया ग्रीनलैंड एशिया में तो है नहीं, ये तो यूरोप के पास है। न्यू गिनिया कहाँ पे है? न्यू गिनिया तो ऑस्ट्रेलिया के पास में है, है ना, तो उसका पार्ट बट जाता है, कुछ ऑस्ट्रेलिया में आ जाता है, कुछ एशिया में आ जाता है, ठीक है। तो हम लोग किसको मारेंगे? बोर्नियो। बोर्नियो इंडोनेशिया के पास है, तो ये सबसे बड़ा द्वीप है एशिया का, ये एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। और दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड, ठीक है। इतना है कि न्यू गिनिया से तीन गुना ज़्यादा बड़ा है ये ग्रीनलैंड, समझ रहे, ये चीज़ें हैं। और ये जो बोर्नियो द्वीप है ना, इस पे बहुत लोग, बहुत लोगों का अधिकार है, बहुत देश का अधिकार है। देखिए ये जो इंडिया में है, सॉरी भा ये एशिया में है ना ये बोर्नियो द्वीप, ये तीन देश का इस पे है अधिकार। मान लिया इतना में बड़ा में बोर्नियो द्वीप है तो इस पे तीन देश का अधिकार है, ठीक है। मान लिया इतना में इंडोनेशिया का अधिकार है, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के पास है, इतना में इंडोनेशिया का अधिकार है। इतना में मान लिया मलेशिया का अधिकार है, मलेशिया का अधिकार है, और इतना खुद बोर्नियो है, बोर्नियो देश। तो बोर्नियो के देश के पास मात्र वन परसेंट है, और सेवेंटी थ्री परसेंट क्षेत्रफल जो है इंडोनेशिया के पास है, और ट्वेंटी सिक्स परसेंट जो है वो मलेशिया के पास। मलेशिया यहीं पे है ना, मलेशिया देश कहाँ है? यहीं पे है, मलेशिया है, उसके बाद सिंगापुर है, उसके बाद ये बोर्नियो द्वीप हो गया, यहाँ पे इंडोनेशिया हो गया, ठीक है, मलक्का स्ट्रेट, समझ रहे? तो ये इंडोनेशिया, मलेशिया, बोर्नियो। तो ये पूछा जा सकता है कि कौन सा द्वीप एशिया का सबसे बड़ा है, तो बोर्नियो, ठीक है, ये चीज़ें। और मुख्य तथ्य क्या हो सकता है? जापान कितने आइलैंड से मिलकर बना है, है ना, जापान कितने आइलैंड से मिलकर बना है? तो ये जापान जो है ना, चार मेजर आइलैंड से मिलकर बना है, है ना, बड़े बड़े आइलैंड है, चार आइलैंड, मतलब चार द्वीप से मिलकर बना है। जैसे क्या नाम है इसका? होकाइडो, होन्शु, शिकोकू और क्यूशु, चार आइलैंड से मिलकर बना है, ठीक है। इधर क्या है? प्रशांत महासागर, है ना। यहाँ क्या है? Sea of Japan, sea of Japan, Japan के पास है सी ऑफ जापान। इधर क्या मिलेगा? चाइना मिलेगा, ठीक है। इधर ऊपर में ये रूस मिलेगा, ठीक है। जापान का लोकेशन आपको पता ही है। इधर साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया वगैरह मिलेगा, ठीक है। ये चार मिलकर से बना है, ठीक है। तो इसमें सबसे टोक्यो किस पे बसा है? टोक्यो इस पे बसा है, टोक्यो जापान का टोक्यो है ना राजधानी, टोक्यो होन्शु पे बसा हुआ है, ठीक है। जापान क्या है? क्वाड का मेंबर भी है, क्वाड, क्वाड बना है, क्वाड का मेंबर भी है, क्वाड मतलब चार, ठीक है। जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और यूएसए, ठीक है, चारों का मेंबर है क्वाड।